राष्ट्रबात यह हमारी प्रेरणा है, अन्तियोदय यह हमारा दर्शन है और सूसासन यह हमारा मंत्र है इस पूरी रचना जो है उसमें एक आम तोर पर यह मैनिफेस्टो 2024 के लिए है लेकिन देश की जनता हमारा हिसाब जंग से मांग सके इसलिए पहली बार हमने साहस किया है कि इंटरिम भी हमारा हिसाब लिया जाए और वो है 2022 आज़ादी के 75 साल होंगे तब तक हमने देश के महपुर्शों ने जिन सपनों को लेकर के आज़ादी का जंग किया था आज़ादी के लिए बलिदान दिये थे जब आज़ादी के 75 साल होंगे तब हम उनके सपनों का भारत समर्पित करने के दिशा में कुछ एहम काम कर ले पूरा कर ले इस उद्दे से 75 वर्ष 75 लक्ष यह हमने ताय किये हैं 75 निश्चित कदम हमने ताय किये हैं यह अपने आप में टायम बाउंट वैल डिफाइन शायद ही कोई गोशना पत्र में या संकल्प पत्र में आप पहली बार देख पाते होंगे देश को समरुद्ध बनाने के लिए सामान ने मानवी के ससक्तिकरण को ले करके जन भागीदारी को बढ़ाते हुए लोग तांत्रिक मुल्यों को महत्मय देते हुए और सरकार की सबसे बड़ी कसोटी ये नहीं होती है कि आपने क्या किया सरकार के सबसे बड़ी कसोटी है लास्ट माइल डिलिवरी की और इसलिए वन मिशन वन डाइरेक्शन ले करके हम आगे बढ़ना का हमारा निर्दारी मंत्र है